आप दाको अफसर में बदलो, खर्चा इसमें करीब 6 ला गुरुपे खर्चा आया, इसमें एक्चुल में यह खेती जो 3 मेने की खेती है फ्लावरिंगी, इस तक्नीक को एरोपोनिक तक्नीक बोलते हैं बीका नेर में भी हो रही है कश्मीर के जैसे केसर की खेती, नमस्कार मैं हूँ सुमेशता विश्णोई और आप इसमें देख रहे हैं यह टुबलासन न्यूज, बीका नेर में भी कश्मीर के जैसे केसर की खेती की जा रही है, हमारे साथ में इस केसर की खेती को करने वाले ज कि मेरे नाम सुनिल जाजड़ा है और मैं यहां गंगा शेर का इरहने वाला हूं किया है यह इरानी तकनीक है तो हम जैसे लोगडाउन लगा था उस समय हम लोग गर पे बेटे थे तो मोदी जी नहीं एक बात कही थी आप दा को अफसर में बदलो तो उसी को हमने थोड़ा सीरियस ले लिया हो बोल सकते हैं तो मैंने इसका एक वीडियो देखा जो इरान में इस तकनीकी से कैसर की जाती है तो फिर मैंने इसकी जानकर इस उटाना सुरू करी 2020 से और 2020 से मैं इ करने के लिए कई तरीकी की विज्यानिक तकनीके अपनानी पड़ती है बीकानेर जो कि राजस्थान में जो कि एक पूरी तरीके से गरम परदेश है और उस जगा कश्मीर की जो कि एक ठंडा परदेश है वहां की खेती करना केसर की ये बहुती बड़ी बात है और बहुती बड़ा जो है खुद के अंदर सम्मान की बात है कि राजस्थान और बी के लिए मेंने सबसे पहले तो इसका टेंपरेटर में जासे रह सकता है समय उपर मैंने थोड़ा काम गिया और इसकोilड़ा आदमी की बारी नहीं है उसी साफसे भी इसको मैंने डॉप्लप किया है तो पहले तो इसे यह जो लगा रखे हैं इसमें इनسूलेट ऑपद से बनवाई है ओड़र से जो रूम का इसाइज के जशाव है तो कम से कम खर्टा कैसे लग सकता है उसके उपर उपर भी मैंने साथ में कितना गचा आपका जी मेरा खरचा इसमें करीब पूरा से पड़ा है जैसे मैं भीज मेरा जैसे यह सामने के पास पड़ा यह गर्मियों के समय किस तरह के से जो आपको बात करें तो इसमें एक्छलमें यह खैती जो तीन मेने की पड़ती है तो पांच डिग्री से देश में बढ़ती बेरोजगारी को देखते हुए भी यह फसल जो है एक रोजगार की तरह अपना एक अवसर रखती है भारत में सबसे जादा केसर की खेती कश्मीर के पामपोर में ही की जाती है कि जैसा हमने देखा कि आपने जो है यह फूल या फिर जो भी जो है वह भाहर लगा रहे तो भी आपने बाहर क्यों लगा रहे हैं बाहर बिल्कुल सही हो जाएंगे या फिर इसको दुबारा से अंदर लाने की जरुरत पड़ेगी यहां पर रूम के अंदर तो एक्सल में क् यह एक एडवांटेज यह भी मिल जाता है कि बीज भी अपना अरसाल बढ़ता है तो अरसाल प्रोडेक्शन भी उसके साथ बढ़ेगा और उसके बाद में जैसे बीज के साथ फ्लावरिंग जो होती है फूल के पतियां भी बिकती है केसर भी बिकती है और जैसे बीज अप के लिए आप बताना चाहेंगे कि उनको किस तरीके से काम करना चाहिए कि वो भी यह जो है आपकी तरह मिल्कुल सक्सेस हो पाएं इस केसर की खेतिकों करके नहीं अगर देखा जाए तो यह बहुत बढ़ी अपोर्चुनिटी एगर कोई करना चाहे तो कोई भी इसको करके अच्छी अर्निंग कर सकता है और मेरे क्याल से रोजकारगा भी बहुत बढ़ी असाधन हो सकता है आज की बढ़ी तस्विरम बस सितना ही मैं सुमेस्ता पिश्णाई कैमरा में सुमेस्त पिश्णाई के साथ में भीकानेर से दन्या